सो हेलो गाइस कैसे आप सबी लोग दोस्तों आपका स्वागते मेरे चैनल प्रतीक्स वर्ल्ड में और मैं हूँ प्रतीक दोस्तों आज किस वीडियो के अंदर मैं बनाने जा रहा हूँ स्लाइम रागी बाइट से तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मुझे कॉमेंट करके ये बताईएगा जरूर कि आप लोग रागी बाइट द्यादा खाना पसंद करते हैं या फिर चौकोज सबसे पहले मैंने यहां पर रागी बाइट ले लिया हुआ है और मैं यहां पर स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का ले रहा हूँ आप कोई भी फ्लेवर का ले सकते हो अगर आप स्लाइम को ट्राइ कर रहे होतों तो गाइज यहां पर सबसे पहले मैं थोड़े से रागी बाइट को इस बाउल में डाल लेता हूँ दोस्तों अब मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि रागी बाइट अंदर से कैसे दिखते हैं आप देख सकते हैं इसमें थोड़ी से स्ट्रॉबेरी फिलेंग है गाइस इसको अच्छी तरीके से ग्राइंड करने के बाद आप देख सकते हैं तो मैंने इसको ज्यादा अच्छे से ग्राइने किया ताकि इसमें थोड़े से चंक्स रह जाए और गाईज अब मैं यहाँ पर लेने वाला हूँ फैविगम को दोस्तों मैं यहाँ पर ले रहा हूँ पिंग कलर का फैविगम आप चाहों तो कोई भी कलर का फैविगम ले सकते हैं दोस्तों इसके लोगिन सभी चीजों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं सो गाइज अब मैं यहाँ पर ले रहा हूँ बेकिंग सोडा दोस्तों बेकिंग सोडा हमको चाहिए होता है स्लाइम को एक्टिवेट करने के लिए अगर आप बोरो प्लस या फिर बोरोलीन ले रहे हो तो तो कैस्ट मैं यहाँ पर ले रहा हूँ बोरोलीन अज एक्टिवेटर तो यहाँ पर हम थोड़ा सा बोरोलीन डालेंगे और स्लाइम को बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करते रहेंगे जब तक हमारा स्लाइम फॉर्म नहीं होता दोस्तो आप देख सकते हो हमारा स्लाइम धीरी धीरी फॉर्म होना शुरू हो गया है और अब आप देख सकते हो अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारा स्लाइम फॉर्म हो चुका है दोस्तो इसको थोड़ा सा नीड करने की ज़रूरत है और हमारा स्लाइम खेलने के लिए एक दम ही तियार हो जाएगा दोस्तों अब आप लोग देख सकते हों कितना ही अच्छा दिख रहा है इसमें जो सुलफुल रागी बाइट के चंक्स थे वो बहुत अच्छा लोग दे रहा है और क्योंकि यह स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का सुलफुल रागी बाइट था तो पिंक कलर मैंने अड़ गया जो कि इसको स्ट्रॉबेरी फ्लेवर वाला शोव कर रहा है आप चाहों तो कोई दूसरा कलर भी अड़ कर सकते हो इस योर चोईस अगर आपको पसंद हो तो सब्सक्राइब कर दो लाइक कर दो और मैं मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में बाइ